दोस्तों, आज मैं एक छोटा सा क्लिप आप लोगों को शेयर करूंगा। Amaryllis Lily flower plant की बल्ब आपने स्टोर किया है और पहले से अगर flower खिलना स्टार्ट हो जाते हैं। देखिए, मेरे flower प्लांट में flower खिल गए, दो flower आए हैं एक स्टिक में, और ये बल्ब मैंने स्टोर करके रखा था। ये देखिए, दो स्टिक आ रहा है, छोटा सा एक स्टिक। सेकेंड बल्ब में भी देखिए दो स्टिक आ रहा है। तो ये कंडीशन में आपके मन में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं, क्या मैं मेरा बल्ब लगाऊंगा तो इसके बाद flower नहीं खिलेगा, तो क्या करना है? पूरे कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए मैं इस छोटा सा क्लिप आप लोगों को शेयर कर देता हूँ। दोस्तों, ये बल्ब में जो भी flower आया है, अभी flower हमको नहीं चाहिए है। ये flower की स्टिक हम कट कर देंगे। ये स्टिक थोड़ा सा लंबा हो जाएंगे, इसको भी कट कर देंगे। और ये दोनों स्टिक भी थोड़े से लंबे हो जाएंगे, flower खिलने से पहले ही हम कट कर देंगे। कट करने से क्या होगा, ये जो बल्ब है, बल्ब के नीचे की ओर देखिए, ये देखिए, यहाँ से प्लांट निकल कर आएंगे, यहाँ से प्लांट निकल कर आएंगे, यहाँ से भी आएगा। ऐसे करके तीन से चार प्लांट आपके पास आएगा और चारों प्लांट में दो दो तीन तीन करके flower आएंगे तो आपके पॉट भर जाएंगे। ऐसे करके सेकेंड बल्ब को भी हम देख लेते हैं। देखिए, यहाँ से एक प्लांट आएगा, इसमें तुरंत flower नहीं आएंगे, और इसकी बाजू से देखिए यहाँ से एक आएंगे। ऐसे करके इसमें भी दो तीन या चार मल्टीपल आएंगे। ये देखिए, इसके अंदर भी है, इसको अगर थोड़ा सा कवर हटा देंगे तो इसके अंदर भी ये ऊंचा दिख रहा है, ये ऊंचा दिख रहा है, इसके अंदर से भी एक निकलेंगे प्लांट। ऐसे करके तीन चार प्लांट आपको मिल जाएगा। मिनिमम अगर तीन प्लांट भी निकालते हैं और एक स्टिक में दो दो flower भी आते हैं तो सिक्स flower आपको एक साथ मिलेगा। तो आपको कंफ्यूज होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इनकेस अगर आपने स्टोर किए हैं और इसमें पहले से ही flower खिला हुआ है तो आप flower स्टिक को कट करें और लगा दीजिए। लगाने के लिए जो सॉइल मीडिया होगा, वो सॉइल मीडिया आज मैं आप लोगों को नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि छोटा सा क्लिप था, तब भी मैं सॉइल मीडिया बता देता हूँ आप लोगों को। एक पार्ट सैंड, एक पार्ट सॉइल और एक पार्ट कंपोस्ट लेना है। एक दस इंच की पॉट लेना है, दस इंच की एक पॉट में लगाइए, अच्छा रहेगा, क्योंकि इसकी आजू बाजू और भी बहुत सारे ऐसे करके बल्ब बन जाते हैं। आप अगर छोटे पॉट में लगाते हैं तो बल्ब बनने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, इसीलिए आप एक दस इंच की पॉट लें। ऐसे पॉट लेंगे जिसका ऊंचाई बहुत ज़्यादा ना हो, एक सैलो टाइप की पॉट लीजिए, ज़्यादा अच्छा है। छः इंच की उसका ऊंचाई हो और दस इंच की उसका चौड़ाई हो, ऐसे टाइप की आप अगर कोई पॉट लेंगे तो बहुत ही अच्छा है। इनकेस अगर ऐसा नहीं है तो आप एक दस इंच की पॉट ले लीजिए।